क्या आपको insurance प्रोडक्ट्स में invest करना चाहिए? बहुत सारी insurance कंपनी बड़े बड़े एडवर्टीजमेंट लाती है, जीवन के साथ भी, जीवन के बाद भी, और ये और वो। प्लीज़ ध्यान रखिए, insurance is a product of risk management. Insurance का पर्पज़ है कि आपके रिस्क को कम करना। तो अगर आपको insurance लेना है तो सिर्फ टर्म प्लान लेना है जिसमें बहुत ही कम प्रीमियम लगता है, और insurance भी उनको ही लेना है जिनके ऊपर कोई डिपेंडेंट हो। कल को आपकी लाइफ को कुछ हो गया तो आपके डिपेंडेंट्स को दिक्कत ना हो, इसके लिए आपको टर्म insurance लेना है। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी सफिशिएंट फंड्स हैं, सफिशिएंट एसेट्स हैं, इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो आपको टर्म insurance पे भी प्रीमियम खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। insurance को और investment को दो अलग अलग प्रोडक्ट ट्रीट करना है। insurance सिर्फ टर्म insurance लेना है, और जो भी आपका प्रीमियम बचता है, ये जो बड़े बड़े स्कीम में आप डालते हो, कुछ कुछ मेरे फ्रेंड्स बताते हैं कि उन्होंने 1.5-1.5 लाख, 2-2 लाख रुपए सिर्फ insurance का प्रीमियम भरा है। मैं सही बता रहा हूँ, ये बहुत ही गलत है। जिसने भी आपको एडवाइस दिया है बहुत ही गलत है, और आपने भी वो काम किया वो भी बहुत गलत है। insurance आपको अलग रखना है, investment अलग रखना है। जो ये पैसे बचेंगे उससे आप म्यूचुअल फंड में या शेयर्स में आप invest कर सकते हैं। अगर वो आपको रिस्की लगता है तो आप कम से कम बैंक एफडी या पोस्ट ऑफिस के डिपॉजिट में भी invest कर सकते हैं। insurance प्रोडक्ट्स में आपको बहुत ही कम रिटर्न मिलता है। ये बड़े बड़े लुभावने वादे करते हैं, लेकिन इनमें चार्जेस बहुत लगते हैं और बहुत ही कम रिटर्न 4, 5, 6% के ऊपर मिलता नहीं है। वो भी मिलेगा या नहीं कोई इसकी गारंटी नहीं है। जितने भी गारंटी रिटर्न बोलते हैं, प्लीज़ इनके झांसे में नहीं आना है। कौन सा insurance प्रोडक्ट लेना है? टर्म insurance. कब लेना है? जब आपके ऊपर कोई डिपेंडेंट हो या आपके पास सफिशिएंट रिसोर्स नहीं हो जिसको आपके डिपेंडेंट, जिस पर डिपेंड हो सकें, इसके लिए आपको insurance लेना है। उसके अलावा आपको अपने परिवार के लिए हेल्थ insurance भी लेना है। आजकल कब कौन सी बीमारी हो जाए और क्या प्रॉब्लम हो जाए हम नहीं जानते, फिर हॉस्पिटल का बिल बहुत बड़ा आ सकता है। तो एक टर्म insurance और एक पूरे परिवार के लिए हेल्थ insurance रखना है। और जो भी अमाउंट invest करना है वो आपको अलग प्योर investment प्रोडक्ट में करना है, जैसे शेयर्स हो, म्यूचुअल फंड हो, बैंक एफडी हो, पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट्स हो या कोई गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो, जिसमें आप कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और काफ़ी काम का होगा, क्योंकि मार्केट में बहुत गलतफहमी चल रही है insurance प्रोडक्ट को लेकर और बहुत ही मिस सेलिंग होती है insurance एजेंट्स द्वारा। बिल्कुल नहीं सुनना है इनको।
बिल्कुल नहीं सुनना है। मेरा नाम विनोद कुमार अग्रवाल, चार्टर्ड अकाउंटेंट, और पूरे होशो हवास में मैं ये कह रहा हूँ कि insurance अगर लेना है तो सिर्फ टर्म insurance लेना है, उसके अलावा कोई insurance प्रोडक्ट नहीं लेना है अपनी लाइफ के लिए। मेडिकल insurance ले सकते हैं, कार insurance ले सकते हैं, ठीक है। तो thank you very much. हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब अभी कीजिए और ऐसे वीडियो बहुत आने वाले आपके काम के लिए, तो जल्दी से हमारा YouTube channel AS Foundation subscribe कीजिए। Thank you very much. Happy investing.